हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back once again on my channel. मैं हूं किरण और आज फिर से मैं आपके लिए लेकर के आई हूं आपके दांतों को लेकर के एक बहुत ही ज़बरदस्त डीआईवाई। दोस्तों, अक्सर दांतों में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है। बहुत सारे लोगों को दांतों का जो है प्रॉब्लम, जैसे कि दांतों का पीलापन बहुत ज़्यादा परेशान करता है। बहुत सारे लोगों को जो है दांतों में झंझनाहट होती है, दांतों में कीड़े लग जाते हैं, मसूड़ों से खून आता है और मसूड़ों से बदबू भी आती है। दोस्तों, ये सारी प्रॉब्लम तो सभी लोगों को झेलना पड़ता है। तो उन सभी के लिए आज मैं एक बहुत ही ईजी और बहुत ही सिंपल सा नुस्खा लेकर के आई हूँ, आपको बेहद पसंद आएगा, ट्राई ज़रूर करिएगा। तो आज का नुस्खा बनाने के लिए मैंने लिया है नमक, यानी कि सॉल्ट। दोस्तों, अक्सर नमक से पहले ज़माने के लोग दांत को जो है अक्सर ब्रश जैसा अपनी फिंगर टिप की मदद से घसते थे। इसे कहा जाता था कि दांतों की जो स्मेल होती है, दांतों में जो अक्सर कीड़े वगैरह लग जाते हैं, मसूड़ों से जो खून आता है, वो सभी चीज़ें नहीं होती है दोस्तों। इसलिए जो नमक है ना, बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे दांतों के लिए। नमक से नॉर्मली आप इस तरीके से भी फिंगर टिप की मदद से भी आप अगर घसते हो ना, तो आपको दांत से रिलेटेड जितनी प्रॉब्लम्स है वो दूर हो जाएगी। अगली सामग्री मैंने ली है, ये हमारा हल्दी पाउडर। बहुत ही छोटे, मतलब कि एक बार के लिए आप यूज़ कर सकते हो। एक बार में इतना बनाओगे कि आपकी दो से तीन फैमिली आराम से कर सकती है। एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी में भी दो, दोस्तों एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ होती है, जो कि कील मुहासे को भी दूर करता है, हमारे फेस में भी यूज़ किया जाता है। उसी प्रकार हमारे दांत में अगर कीड़े वगैरह लग जाते हैं, हमारे दांतों से बहुत ज़्यादा बदबू आती है और दांत में अक्सर दर्द होता है दोस्तों, उसको ये बहुत ही अच्छे से ठीक करता है। नमक और हल्दी दोनों के दोनों बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे दांतों के लिए। अगली सामग्री मैं ले रही हूँ, ये हमारा है नींबू। नींबू में दोस्तों विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिसकी एक अपनी ही प्रॉपर्टीज़ होती है, ब्लीचिंग प्रॉपर्टी है, यानी कि हमारे दांतों को मोती के जैसा चमकाने का काम करता है दोस्तों। इसके साथ साथ ही आपके दांतों में अगर बहुत ज़्यादा स्मेल है, बदबू आती है, उसको भी रोकता है। आपके दांतों में जलन है, सड़न है, वो सभी चीज़ों को रोकता है हमारा ये नींबू का रस दोस्तों। तो नींबू में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, जो इन सभी चीज़ों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पे मैंने लगभग बहुत ही कम नींबू का रस लिया है और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया। सभी की सभी चीज़ें दोस्तों आपको ईज़िली से घर में मिल जाएगी, नमक चाहे हल्दी हो या फिर नींबू हो, बहुत ही फ़ायदेमंद वाली चीज़ है। दांतों में अगर कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे कि गम से स्मेल आती है, बदबू है, दर्द है, सड़न है दोस्तों, हर समस्या के लिए जो है ये वाला नुस्खा कामगार होगा। आपके दांतों से अक्सर जो है झंझनाहट होती है, ठंडा गर्म खाने से बहुत सारे लोगों को झंझनाहट की प्रॉब्लम होती है, तो वो सभी चीज़ें भी दूर हो जाएगी। उसके बाद आप नॉर्मली जो आप पेस्ट लगाते हैं, जो पेस्ट से अपना टूथब्रश से जो मतलब दांत साफ़ करते हैं, वो वाला पेस्ट ले लेना है। मैं यहाँ पे कोलगेट वाला पेस्ट ले रही हूँ और उसको अच्छे से मिक्स कर देना दोस्तों। और ये जो हमारा है आज का मैजिकल जो है और डीआईवाई वाला दांतों के लिए रेडी हो चुका है। इससे आपकी हर चीज़ जो है आपके दांतों में जितनी भी समस्याएँ हैं वो सभी के सभी दूर होने वाली है दोस्तों। बहुत ही ईजी और सिंपल सा नुस्खा ट्राई ज़रूर करिएगा। तो इन सभी चीज़ों को हमने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दिया है और फिर उसके बाद आपको लेना है आपका ब्रश। अगर आपके पास ब्रश नॉर्मली तो करते हैं, सबके पास आजकल ब्रश होता है, तो जो भी ब्रश आप करते हैं ब्रश में आपको इसको अच्छे से लगा लेना है। और फिर आपको नॉर्मली जैसे आप ब्रश करते हैं दो मिनट तक, एक मिनट तक या फिर दस सेकेंड, दस सेकेंड तो बहुत कम टाइम है, लगभग मिनिमम एक मिनट तक ज़रूर ब्रश करें। और ब्रश करने का भी एक तरीका होता है, उसी प्रकार आपको ब्रश करना चाहिए। ब्रश जो है बहुत बार लोग दांतों को ऊपर इस तरीके से घसीटते हैं, वैसे नहीं घसीटे, मतलब अंदर साइड से अच्छे से कोशिश करें कि सभी चीज़ें निकले। मेरे दांत आप देख सकते हैं मोती की तरह चमकते हैं, रहते हैं, क्योंकि मैं मेरे दांतों के लिए कुछ ना कुछ नुस्खा अपनाती हूँ और गॉड गिफ्टेड भी है और इसको बरकरार रखना बहुत ही मुश्किल होता है। दांतों में झंझनाहट ना हो, दांतों से स्मेल ना आए, गम से खून ना आए, ये सब चीज़ें बहुत ही मायने रखती है। इसीलिए दोस्तों इस तरीके का नुस्खा आपको ट्राई करते रहना चाहिए जिससे कि आपको किस तरह का कोई प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पे मैं इन सभी चीज़ों को लेकर के ऑलमोस्ट एक मिनट तक मैंने ब्रश किया है और एक मिनट के बाद इसको अच्छे से आपको धो लेना है, जैसे भी आप साफ़ करते हैं। सप्ताह में इसको सिर्फ दो बार करें, बहुत ही इफेक्टिवली काम करेगा, दांतों से रिलेटेड हर समस्या दूर हो जाएगी। कैसा लगा वीडियो? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।